हेलो गाइस, मैं हूं ऋषभ प्रसाद, Aapki Manzil के सफ़र में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हम class 12 physical education का जो QuestionPattern है उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कितने मार्क्स के आपके पेपर होंगे, कितना इसका समय होगा और किस किस सेक्शन से आपके कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। तो इसके बारे में हम डिटेल में आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा जो Term2 examination है ये अप्रैल और मई में हो सकता है, जो अभी तक सीबीएसई के द्वारा बताया गया है। Physical Education में आपके 35 मार्क्स के पेपर होंगे और 15 नंबर के आपके प्रैक्टिकल होंगे, जिसमें आपको अच्छे तरीके से 15 मार्क्स कैरी करना है। और आपके इससे क्या होता है कि जो एक ओवरऑल परसेंटेज है वो अच्छा हो जाता है। ये Term2 जो होगा आपका 2 आवर्स का होगा और इसमें आपको क्या होगा, रिटर्न होगा, यानी कि लिखना पड़ेगा, कोई भी एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन नहीं रहेगा। तो क्लास 12 जो Physical Education है इसमें आपके कुल तीन सेक्शन रहेंगे, section A, section B and section C. Section A में 9 क्वेश्चन कुल रहेंगे और 9 में से किन्हीं 7 क्वेश्चन को करना आपके लिए अनिवार्य है। हर क्वेश्चन 2 मार्क्स कैरी करेंगे, यानी कि सेक्शन जो ए हो गया आपका, ए सेक्शन में आपके 7 क्वेश्चन करने हैं 2 मार्क्स, यानी कि 14 मार्क्स के आपके टोटल सेक्शन ए रहेगा, जिसमें 30 टू 50 वर्ड्स आपको ईच क्वेश्चन के आंसर को लिखने पड़ेंगे, यानी कि बहुत छोटा भी आप लिखते हैं तो नहीं चलेगा, 30 से 50 वर्ड उसमें होना ही पड़ेगा। अगर कुछ ऐसे पूछ लिया कि एग्जाम्पल दीजिए या वन वर्ड सब, सब माने इस तरीके के वन वर्ड में एग्जाम आंसर दीजिए तो वो हो जाएगा, बट ज्यादातर आंसर को आपको डिस्क्रिप्टिव यानी कि 30 से 50 वर्ड के अंदर लिखना है। सेक्शन ए हमारा हुआ, जिसमें से 7 क्वेश्चन करने हैं आउट ऑफ 9 में से, ठीक है। सेक्शन बी में टोटल 5 क्वेश्चन रहेंगे और 5 में से आपको 3 क्वेश्चन करने हैं। 3 क्वेश्चन जो रहेगा 3 मार्क्स करके रहेगा, यानी कि सेक्शन बी आपका 3 इंटू थ्री नाइन मार्क्स का हो गया, ठीक है, जिसमें आपको जो लिखने हैं 80 से लेकर 100 वर्ड्स तक लिखने पड़ेंगे। तो हर चैप्टर को अभी हम डिटेल में जानेंगे, एक एक करके मैं आपको चैप्टर समझाता रहूंगा और उसको आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि तभी जाके आप 80 टू 100 वर्ड लिख पाएंगे, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। तो सेक्शन बी भी हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, जिसमें 3 क्वेश्चन आपको करने हैं और हर एक क्वेश्चन 3 मार्क्स कैरी करेंगे, ठीक है। सेक्शन सी जो होगा जिसमें टोटल 4 क्वेश्चन रहेंगे, 4 क्वेश्चन, जिनमें से आपको 3 क्वेश्चन को सॉल्व करना है और हर एक क्वेश्चन 4 मार्क करके रहेगा, यानी कि 3 इंटू फोर कितना होता है, 12 मार्क्स का। तो सेक्शन सी हमारा हो गया 12 मार्क्स का, ठीक है। जिस क्वेश्चन को आपको 4 मार्क्स के क्वेश्चन के लिए आपको 100 टू 150 वर्ड्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा और एक अच्छे से मजबूत आंसर लिखना पड़ेगा, तो ही जाके आपको ये टोटल 4 मार्क्स मिलेंगे ईच क्वेश्चन में, ठीक है ना। तो ये हमारा 3 सेक्शन हो गया, section A, B and C, तीनों के बारे में हमने देख लिया। पहला सेक्शन 14 मार्क्स करके आ रहा है, सेक्शन 2 हमारा 9 मार्क्स करके आ रहा है और सेक्शन 3 हमारा 12 मार्क्स आ रहा है। तो कुल कितने हो गए हमारे 35 मार्क्स ये हमारा हो गया। इन तीनों को मिला के कुल आपके 13 क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तो टोटल क्वेश्चन आप कितना आपको सॉल्व करना है, 13। किस तरीके के क्वेश्चन होते हैं मैं आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ। इस तरीके का आप देख सकते हैं। सेक्शन ए में देखिए 9 क्वेश्चन है, इनमें से किसी 7 क्वेश्चन को करना जरूरी है, बाकी 8 9 को आप लीव भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जो आपको ईजी लगे उसी को आप करिए। सेक्शन बी जो है इसमें आपको किसी 3 क्वेश्चन को सॉल्व करना है, 5 दिया रहेंगे, ठीक है।
एक दो तीन कुछ भी करिए चलेगा। उसके बाद जाके सेक्शन सी में भी आपको किसी तीन को करते हैं तो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यही छोटा सा दिया है, बहुत ज़्यादा है नहीं, बट आपको लिखना इसमें बहुत ज़्यादा पड़ेगा, बात ये है, क्योंकि सौ और डेढ़ सौ वर्ड के बीच में रखा गया है फोर नंबर का जो क्वेश्चन सब है, ठीक है ना। तो ये रह गया। आ, आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर दूंगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी जो इसका सोल्यूशन है मैं आपको जल्दी से जल्दी इसमें अपने वीडियो के थ्रू अच्छे से समझा दूंगा कि क्या इसका सोल्यूशन होगा या किस तरीके से होगा या किस तरीके से आपको करने से अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो मैं मिलूंगा आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, Aapki Manzil आपको जरूर मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।